Hello friends, welcome and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और जैसा कि आप लोग को पता है कि मैं अपने मामा के घर आई हूँ शादी में, तो काफ़ी लोगों से मिलने जुलने में थोड़ा टाइम लग जा रहा है और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है सबसे मिल करके। तो इसलिए मेरा जो ब्लॉग है ना टाइम की वजह से डिले हो जा रहा है। मैं सोच रही हूँ कितना जल्दी जल्दी पोस्ट कर दूँ, लेकिन नहीं हो पा रहा है। तो अभी हम लोग आ गए थे छत पे, क्योंकि मुझे अपने मामा का जो पूरा घर था ना तो नहीं देखे थे, तो इसलिए आ गए ऊपर का रूम देखने के लिए और सबसे मिलने के लिए। काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ यहाँ से। और आप लोग देख रहे हैं पीछे कितने सारे पेड़ पौधे हैं, तो ये बहुत अच्छा लग रहा था छत पे जा कर के देखने में। तो यहाँ आप लोग देख रहे हैं कि नीचे सब लोग बैठा था इकट्ठा होकर के, और हम लोग आए थे छत पे थोड़ा मस्ती करने के लिए कि चलो जल्दी जल्दी घूम लेते हैं और देख लेते हैं, शाम का टाइम है तो। तो यहाँ पे अभी हम लोग उसी दिन से मतलब वही वाला जो ब्लॉग है मेरा कंटिन्यू है, लेकिन बस टाइम की वजह से नहीं अपलोड कर पा रही थी। तो ढेर सारी हम लोग की मस्तियाँ चल रही थी और यहाँ पे तो बुग्गू भी आ गए थे, तो इनका तो ये होता है ना बच्चों को पकड़ना भागना, यही सारी हम लोग की ज़िम्मेदारी है इनके साथ, लेकिन तब भी चोट लग जाती है। तो यहाँ पे सारे बच्चे एक दूसरे को मतलब सोचते हैं ना कि कौन नया बच्चा है खेलने में चोट तो लग जाती है। तो यहाँ देख रहे हैं कि ये जो बच्चा है उठा रहा है कि हाँ ये छोटा सा बच्चा क्यूट है तो अच्छा लग रहा है।
अभी आ गए हैं भाई से पूछते हैं कि इनको कैसा फील हो रहा है शादी है तो।
फिर काफ़ी लोगों से मिलना जुलना खाना पीना के बाद फिर आ गए थे भाई की हल्दी था, तो हल्दी वाला जो कार्यक्रम था वो सारा ख़त्म हो गया था और आज मेहंदी का था।
तो भाई बताओ कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। थक गए लेकिन फिर भी बहुत अच्छा लग रहा है। और यहाँ काम तो करना ही पड़ रहा है ना। कोई बात नहीं, मौका एक बार मिलता है ना।
तो यहाँ पे सबके घर पे इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारी हो जाती है ना, तो लोग नहीं इंजॉयमेंट कर पाते हैं।
तो अभी आए हम लोग को आज आने में लेट हो गया था, तो थोड़ा सोचे कि हल्दी की वीडियो शूट कर लेते हैं, अभी अपलोड करेंगे आप लोग के साथ।
और वैसे भी गांव में शादी होती थी खास करके और भी। तो यहाँ पे भाई बैठा था, तो मुझे हम लगा कि चलो इनसे भी थोड़ा बातें कर लेते हैं, कैसा लग रहा है इनको।
तो हम सारे लोग आ गए हैं। ये है बहन, अरे ये है भाई की बहन, दूल्हे की बहन, दूल्हे की बहन ये उदास है शायद, इसलिए उदास है कि इनको लगा कि पहले मेरी तब भाई की शादी हो। उधर भी। और यहाँ पे सब मासी लोग की बच्चियां हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है हम लोग को अपने मामा के यहाँ। नाना के बहुत दिन के बाद आए हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे क्योंकि आई हैं बड़ी मम्मी, तो उनसे मिलते हैं और देखते हैं उनका रिएक्शन।
और जैसे ही हम लोग गए छत पे ऊपर मिलने के लिए, सबसे थोड़ा मस्ती करने के लिए, तब तक पता चला कि बड़ी मम्मी आ गई। तो हम लोग आ गए हैं बड़ी मम्मी से मिलने के लिए, क्योंकि इनसे भी आ, कई महीनों के बाद ही मिल रहे हैं हम लोग। तो बहुत अच्छा लगा इनको भी देख कर कि चलो भाई आज मेहंदी है तो सब लोग आ गए। तो हमारे मामा के यहाँ ये होता है ना कि पूरा परिवार जो बहुत बड़ा है और सब लोग आना जाना मिलना काफ़ी सालों के बाद, तो ये जो यादें होती हैं और ये जो मोमेंट होता है ना बहुत ही मतलब यादगार होता है, काफ़ी अच्छा लगता है। और कुछ लोग हम लोग को नहीं देखे रहते हैं तो मतलब पता होता है कि अच्छा मैं इनकी लड़की हूँ, तो यही सारी बातें होती हैं, कौन से नंबर की ये सब कुछ। और मतलब मिल कर के सबसे बहुत ही अच्छा लग रहा था। हम लोग जब से आए ना तब से सबसे मिल ही रहे हैं और ब्लॉग बना रहे हैं, बस यही एकदम आज़ादी चाहिए। और यहाँ पे सब लोग आ गया था बाहर, क्योंकि थोड़ी ठंडी है ना, तो नानी बैठी थी तो नानी के साथ बड़ी मम्मी बात करती, मामी लोग, दीदी लोग, सब लोग। तो नानी को भी मतलब बहुत अच्छा लग रहा था कि अच्छा इतने साल के बाद सब लोग मिल रहे हैं। मेरी नानी तो मतलब इतना खुश थी ना कि आ, मतलब कुछ कहिए ही नहीं। जब हम लोग बोल रहे थे नानी थोड़ा सा फ़ोटो क्लिक करा लो वीडियो, नानी एकदम रेडी, ऐसा लग रहा था कि मतलब मेरी मम्मी से भी ज़्यादा एक्टिव तो नानी ही लग रही थी। मेरी मम्मी तो मतलब बहुत ही कम दिखी रेयर केस में। तब तक यहाँ मामी लोग थी किचन में कुछ काम कर रही थी, इनसे मिलना मतलब काफ़ी अच्छा लगा। और मामी लोग तो कितना मजाक करती हैं, तो मतलब ये भी मतलब बहुत ही अच्छा लगता है ना सबसे काफ़ी साल के बाद मिलो तो, क्योंकि सब लोग दूर दूर रहते हैं, अलग अलग सिटी में तो नहीं होता है मिलना इकट्ठा। तो इसलिए आ, मतलब मतलब मुझे लगा कि ये सारी जो यादें हैं ना रिकॉर्ड करके रखते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। फिर यहाँ पे नाना खाना खा रहे थे, नाना की तबीयत थोड़ी सही नहीं रहती है तो नाना का ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो भीड़ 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 में तो कुछ नहीं कोई ख्याल रख पाता है। लेकिन यहाँ पे हम लोग को लगा कि चलो नाना नानी के साथ हम लोग को ज़्यादा मतलब वो करना था कि आ, मतलब इन लोग की जो चेहरे की खुशी थी ना हम लोग को देख कर के, मतलब वैसे हम लोग रुकते नहीं थे नाना नानी के यहाँ, लेकिन अब थोड़े बड़े हो गए तो लगता है कि हाँ रहना चाहिए, नानी बहुत याद करती है। तो इसलिए हम लोग को सारी जो मेमोरीज थी ना तो इन लोग के साथ कैप्चर करनी थी। तब तक यहाँ मामा आ गए थे मेरे, तो मामा मम्मी से मिले, हम लोग मिले, तो सबको पता चला कि अच्छा हम लोग ब्लॉगिंग करें, तो सब लोग अपना थोड़ा हाय हेलो कर कर दिया था। फिर उसके बाद यहाँ हम लोग आ गए थे ऊपर, क्योंकि थोड़े गाने बज रहे थे, सब लोग dance कर रहे थे, थोड़ा हम लोग की मस्ती चल रही थी। तो बड़ी मम्मी हम लोग का सपोर्ट कर देती हैं और जैसे ही गए तब तक बंद हो गया था गाना और फिर हम लोग आ गए क्योंकि शाम का टाइम हो गया था, सबका डिनर हो चुका था। तो हम लोग को लगा कि मतलब नानी का थोड़ा ख्याल रख लेते हैं ना कि मतलब ये हम लोग की ना विश थी, मेरी और मेरी सिस्टर की विश थी कि हम लोग जाएंगे तो नानी की ढेर सारी सेवा करेंगे, सिर्फ नानी की, क्योंकि होता ना कि जो थोड़ा ज़्यादा उम्र का रहता है और आशीर्वाद देता है अपने खुश दिल से, तो वो सारी चीज़ें ना आशीर्वाद लेने का तो मतलब बहुत ही ये हम लोग की शुरू से ही थी कि जाएंगे नानी के साथ ऐसे करेंगे, नाना के साथ ऐसे करेंगे। तो इसलिए थोड़ा हम लोग नानी की पैर और सर की मालिश कर रहे थे ताकि हमारी <laughs> नानी को ना अच्छा लगे। और यहाँ पे मेरी छोटी मामी ना देख रही थी, क्योंकि बता रही थी कि डेली आना चाहिए, ऐसे मजाक कर रही थी। तो हम लोग भी बोले कि आपका आज का जो काम था ना हम लोग कर दिए, क्योंकि डेली यही मामी मालिश करती हैं जब तक है यहाँ घर पे, क्योंकि यहाँ रहती नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पे सारी दीदी लोग आ गई थी, तो मेहंदी की तैयारी चल रही थी और हम लोग भी थक गए थे, जब से आए थे तब से लगे थे ऐसे। तो मुझे लगा कि चलो मैं तब तक मेहंदी लगवा लेती हूँ और जब डांस वगैरह होगा तब तक तो सूख जाएगी। तो यहाँ मैं बोल दी थी कि लगा दो, तो यहाँ लगा रही मेरी जो सिस्टर लोग हैं। तो मुझे मतलब मेहंदी का ना बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो मैं लगा रही थी मेहंदी। और फिर उसके बाद भाई भी आ गया था, तो इनको भी बुलाएं, क्योंकि हमारे यहाँ मामा की जो मामा के बेटे की जो शादी है ना, तो घर से ही होगी, तो इसलिए इतने ढेर सारे लोग इकट्ठा हैं। फिर उसके बाद शुरू हो गया था डांस हम लोग का। तो कुछ मुझे तो आता नहीं है, लेकिन बस उछल कूद लेते हैं। तो मुझे ये जो मामा के घर मस्ती थी ना, तो मतलब बहुत ज़्यादा यादगार वाली थी। तो यहाँ सब लोग dance कर रहे थे और देख भी रहे थे। तो ये जो मामी है ना, हम लोग के साथ बहुत ज़्यादा मस्ती की, बहुत ज़्यादा <laughs> सबसे छोटी मामी है। तो हम लोग को भी अच्छा लगता है जो अपने एज के अनुसार घुल मिल जाता है। तो जैसे मामी है और बड़ी मम्मी है। फिर उसके बाद dance करने के बाद, सबका dance देखने के बाद कितना मैं शेयर करूँगी, नहीं हो पाता है ना। फिर यहाँ पे दुल्हन की जो साड़ियाँ जाती हैं तो वो सारी पैकिंग हो रही थी। और मेरे यहाँ ऐसा होता है कि मतलब आ, हम मेरे यहाँ घर पे भी ऐसा होता है कि जो लोग आते हैं, जो अपने बड़े हैं, क्या चीज़ें दे रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें ना सबको दिखा दी जाती हैं कि हाँ ये चीज़ें दी जाती हैं। फिर उसके बाद जो ज्वेलरी वगैरह था लड़की के लिए, वो सारी चीज़ें सब लोग देख रहा था कि ठीक है या नहीं ठीक है। तो हमारे यहाँ मतलब बड़े लोगों को सबको दिखाया जाता है कि आप लोग देख लो। तो मामी यहाँ पे मुझे बुला कर ले आई थी कि आप सबको बैठ बैठा करके दिखा दो, और मेरी मामी सबको बुला दी कि भाई जाओ सब लोग, जो लड़की को सामान चढ़ाने वाला है, ले जाने वाला है, तो उस रूम में। तो यहाँ पे मामी, नानी, दीदी सब लोग, मासी सब लोग आ करके देख रहा था कि हाँ लड़की को ये सारी चीज़ें दी जा रही हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आप लोग से अगले ब्लॉग में।